वाइट लिली पोधे में फूल आ चुके हैं, बहुत सुन्दर फूल हैं, जो पहले फूल आये थे, उसमें से बीज भी बन गए हैं, आज हम बीज को कलेक्ट करेंगे और बीज के दोरा पोधे बनाएंगे, ये देखेगा हमारे वाइट लिली के बीज हैं, बहुत अच्छे क काले काले होते हैं, इनको आप देख सकते हैं, आपने नहीं देखा हो तो आप देखेगा कितने अच्छे फूल होते हैं, इनको हम कलेक्ट कर लेते हैं, पंदरा से बीज, ये बीज के दाने हैं, अब इन दानों को हम दो छोटे से गिलास जो हैं, उन गिलासों में बवाई क करेंगे इस प्रिकार से इन बीजों को यहां पर हलका सा उपर दबा दीजिएगा लगभग एक इंच से कम ही रखिएगा ज्यादानी की मत जमाएगा ने तो देरी से जमेंगे लगाने के बाद में हलकी सी इसके उपर मिट्टी की पर्थ चढ़ा दें उगली सी करती हो करने के बाद में इसमें नमी बनाए रखने के लिए थोड़ा पानी डाल देजेगा पानी डालने के बाद में हम इसके उपर गर्मी बनाए रखने के लिए हमारे पास कमल केकड़ी का यह पोधे थे तो उससे हम यह निकालके इसके उपर ढग देंगे डखने के बाद में इसको सुर्चित इस्थान पर रख देंगे और चर्मिनेशन होने के बाद में इनको सिप्ट करके नए गमले में लगा देंगे इस परकार से हमने ये कमल का हिकली का रख दिया है ये सो इसमें छेंद है